गुड मॉर्निंग हिमाचल, आप देख रहे हैं divyahimachaltv और मैं हूं आपके साथ पल्लवी शर्मा। अभी तक की बड़ी खबरों पर नजर डालेंगे इस न्यूज बुलेटिन में।
प्रदेश में कहर बनकर बरप रही बरसात, अब यहां फटा बादल, भारी नुकसान। मूसलाधार बारिश से मकान खतरे की जद में, कभी भी बेघर हो सकता है ये परिवार। सड़क पर लहासा गिरने से 3 घंटे बंद रही आवाजाही, 2 दिन पहले भी यहां गिरा था मलबा। खनन माफिया पर शिकंजा कसने को जवाली प्रशासन ने कसी कमर, देखें कैसे की कार्रवाई।
और अब खबरें विस्तार से।
इस बार Himachal Pradesh में बरसात कहर बनकर बरप रही है। जगह जगह भारी बारिश और बादल फटने की घटनाओं से भारी तबाही देखने को मिल रही है। कुल्लू जिला में बादल फटने की घटना के बाद अब बिलासपुर जिला के घुमारवीं उपमंडल के कुह मझबाड़ पंचायत के भगौट में भी बादल फटने से भारी नुकसान हुआ है। यहां शुक्रवार सुबह बादल फट गया, जिसमें 2 गौशाला, 2 भैंस और 7 बकरियां बह गई। साथ ही एक स्कूल बस को भी भारी नुकसान पहुंचा है। गनीमत रही बादल फटने की इस घटना में कोई मानवीय नुकसान नहीं हुआ। वहीं सूचना मिलते ही प्रशासन की टीम मौके पर राहत व बचाव कार्य में जुटी हुई है। उधर भारी बारिश से दधोल लदरोर सड़क पर भटेड़ पुल के पास सड़क का एक बड़ा हिस्सा पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया है। बारिश के तेज बहाव के चलते पानी सड़क पर आ गया, जिससे सड़क को क्षति पहुंची है और यहां आवाजाही पूरी तरह से बंद हो गई है, जिससे लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। एसडीएम घुमारवीं राजीव कुमार ने बताया कि नुकसान का आकलन किया जा रहा है, प्रभावित परिवारों को नियमानुसार मुआवजा दिया जाएगा। गुरुवार रात को हुई मूसलाधार बारिश के कारण नौहराधार गांव के 2 भाई राजेश व दिलावर के मकान का डंगा गिर गया है, जिससे मकान पूरी तरह खतरे की जद में आ गया है। इतना ही नहीं, इससे मकान में भी दरारें आ गई हैं। डंगा गिरने के बाद अब भी भूस्खलन हो रहा है, जिससे मकान के किसी भी समय धराशायी होने का खतरा बढ़ गया है। भूस्खलन की चपेट में मकान के आगे का रास्ता भी आ गया है, जिससे घर में काफी दरारें आ गई हैं। पीड़ित परिवार ने बताया कि जिस समय में डंगा गिरा उस समय पूरा परिवार सो रहा था। इस दौरान अचानक जोर के धमाके की आवाज सुनाई दी। धमाका होते ही घर से बाहर निकले तो देखा कि घर के आगे लगा डंगा ढह गया है। उसके तुरंत बाद राजेश अपने परिवार के साथ घर से बाहर निकले और पूरी रात घर के बाहर काटी। पीड़ित परिवार ने प्रशासन से गुहार लगाई है कि पक्के मकान व डंगे के लिए धनराशि मुहैया करवाई जाए।
रात को 11 बजे जी बारिश हो रही थी बहुत तेज़, और जिसके कारण मेरे घर के आगे सारा डंगा नीचे गिर गया है जी। अब जी मेरा रहना यहाँ मुश्किल हो गया है जी। यहाँ मेरा घर कभी भी नीचे गिर सकता है। और जी
अभी कहाँ रह रहे हैं अब आप?
जी हम अब कमरा करेंगे कहीं दूसरी जगह कहीं जी, अब यहाँ रहना मुश्किल है जी हमारे लिए।
आपको कोई स्कीम मिली है?
नहीं जी, अभी स्कीम तो मिली नहीं जी, और स्कीम लगाया तो है पर थोड़ा टाइम लगेगा जिसमें प्रधान जी ने बोला है। और
मैं सरकार से क्या चाहते हैं आप?
सरकार से यही उम्मीद है कि मेरा जो ये घर के सामने डंगा है जी, वो मेरे को जल्दी से जल्दी करवा दे जी।
सुजानपुर आलमपुर मुख्य मार्ग नजदीक ब्यास पुल के पास एक बड़ा लहासा गिरने से वाहन आवाजाही करीब 3 घंटे तक बाधित रही। विभागीय मशीनरी एवं स्थानीय लोगों की सहायता से रास्ते में पड़े मलबे को हटाया गया, जिसके बाद वाहन आवाजाही के लिए मार्ग बहाल हुआ। बताते चलें कि जिस स्थान पर पहाड़ी का मलबा गिरा है, 2 दिन पहले भी यहां पर पहाड़ी का मलबा गिरा था। विभाग ने मौके पर कार्रवाई करते हुए मुख्य मार्ग को यातायात के लिए बहाल कर दिया था, लेकिन मुख्य सड़क पर ही छोड़ दिया गया था, जिसके चलते शुक्रवार सुबह करीब 4 और 5 बजे के बीच एक बार फिर उसी हिस्से की पहाड़ी गिरकर मुख्य सड़क पर आ गई और मुख्य मार्ग पर वाहन आवाजाही बंद हो गई। मौके पर विभागीय जेसीबी पहुंच गई, जिसके बाद मुख्य मार्ग वाहन आवाजाही एवं पैदल चलने वाले लोगों के लिए बहाल हो पाया। खनन विभाग और पुलिस विभाग कोटला, कनिष्ठ अभियंता जलशक्ति विभाग कोटला व पटवारी तथा खनन विभाग नूरपुर की टीम ने संयुक्त रूप से अनूही व बग्गा के पास स्थित सिद्धार्था नहर के साथ लगते क्षेत्र का संयुक्त निरीक्षण किया तथा सिद्धार्था नहर के किनारे पर लघु खनिज रेत व बजरी के अवैध भंडारित ढेर पाए गए, जिन्हें फिर से देहर खड्ड में मिला दिया गया। इस मौके पर खनन अधिकारी नूरपुर कुलभूषण शर्मा ने बताया कि इस क्षेत्र में हो रहे खनन की शिकायतें उन्हें मिल रही थी और पुलिस व खनन विभाग ने मिलकर कार्रवाई करते हुए रेत के लगे ढेरों को जेसीबी के माध्यम से देहर खड्ड में वापस गिराया। उन्होंने कहा कि खनन माफिया को किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा।
मॉर्निंग न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए divyahimachaltv.